हेलो फ्रेंड्स हेलो दियर स्टुडेंट आशुरू गर देंजी सेशन नमबर फोर्थ इस अल्फ रेगुलेशन गोल सेटिंग नाउँ सेल्फ रेगुलेशन वर्ड जो है उसना मतलब समझने के हुंदा की है रेगुलेशन ना मतलब हुंदा है कुछ रूल्स सेल्फ रेगुलेशन होंदा है अपने आप कुछ नियम बनाना है ते इस दे विच सा ड़कुल पहला टॉपिक है गोल सेटिंग ता इस तो बाद इक हो टॉपिक आएगा सेल्फ रेगुलेशन दे अंडर वाच दिखांगे तक गोल सेटिंग देखने हैं जी गोल सेटिंग क्या होंदा है गोल सानू सारा नू पता है कि एक पीच्चा एक एम लेके चलना अपनी लाइफ दे विच ता उसनू असनी गोल करने हैं गोल सेटिंग अन सेटिंग स्मार्ट गोल्स ता ए अज़र टॉपिक रहेगा काफे इंट्रेस्टिंग होन वाला है जी यह सेशन क्योंकि कुछ नवी चीज सिखोंगे जो आल्रेडी थो उनू पता है पर होर बेटर वेदी भी सिखोंगे तो शुरू करांगे जी सेशन देनाल एक स्टोरी दिती हुई है उस्सों मैं जल्दी तो कपर करना एक व्यक्ति जो है वो ट्रेवल कर रहे हुँदा है मतलब किते जा रहे हुँदे ओ अचानक ही आखे चो रस्ते दे वीच खड़ा हुँदे जित्थे चार रास्ते निकल रहे हुँदे है उत्य कहड़ा हुदे पर बजूर्ग अदमी तो पुछ ने कि एही रास्ता में नो कित्थे लेके जावेगा the elderly man पुछ रहे है कि कित्थे तुसी जाना जानने हो वो दुझे व्यक्ति नो जो ट्रेवल कर रहे होंदे उसनों पुछ रहे है कि तुसे कित्थे जाना जानने हो the man replied I don't know जो व्यक्ति होंदे हो कहनदा अभी मिन्नों नहीं पता है कि मैं कित्थे जाना जाना the elderly man said जो बजूर्ग व्यक्ति होंदे हो कहनदे है then take any road कोई भी रास्ता ले ले what difference does it make तो है कहनदे है कि इज़े विचे क्या अलग आप देख रहे हैं इज़े विचे क्या लग है कि ओहो एक रास्ता लवे या दुज्जा रास्ता लवे how true is that when we don't know where we are going any road we will take us there ता तो देखो जदो अपनों पता ही नहीं है कि ऐसे कित्थे जाना जानने है ता असी कोई भी रास्ता लए सकते हैं किते ना गेते ता अपनों लेके जाएगा ता बिल्कुल इसे तरह ही अपनी लाइफ दा एक काम हुंद है so in life we need to have a clear vision of what we will do and where we want to go तो देखो इस स्टोरी तो अपनों क्या पता लग गया कि अगर सानों पते ही नहीं है ता असी कोई भी रास्ते जा सकते हैं किते भी जा सकते हैं कोई रास्ता सानों चंगे पास से लेके जाएगा कोई रास्ता सानों माडे पास से लेके जाएगा पर अपनों नहीं पता कि कित्थे जाना है मतलब आपना कोई गोल ही नहीं है इसी तरह के नाल अपने life दे विच भी सानु clear vision होना जाएद है कि ऐसी किते जाना जानने है पे उस देली क्या करना जानने है इसी चीज नहों कहने है जी goal setting या goal भी कह दिने है जी aim कह दिने है तो goal setting बढ़ दें जी goal setting क्या होना गोल setting is a very essential factor in your personal life बहुत ही ज्यादा important चीज अपनी personal life दे विच the process of goal setting in your life helps you decide on how to live your life तो जो process होन दे है goal setting दा ए अपनी जिंदगी दी मदद कर दा है मतलब अपनी life दी मदद करेगा अपनी life दे विच मदद करेगा कैसे अपनी जिंदगी के में जिउनी है where you want to be, तुसी कित्थे पहुंचना चान्दे हो, how you want to be in the future अपने पविश दे विच या पविख्ध दे विच कहे जाए इंसान बनना चान्दे हो ता goal setting अपनी ए सारी जिज़न दे विच मदद करेगा ता goal देख दे है जी, goal क्या हूंद है they are a set of dream with a deadline to get them ता एक सुपनिया दा set है या कहलो एकठ एक सुपनिया दा जो कि असी एक deadline दे विच खतम करने है या उसनों achieve करने है प्राप्त करने है बलब एक time period दे विच आपने अपने सुपनिया नों पूरा करने है for example saving money, pocket money to buy a favorite mobile phone by a particular date एक example देती है कि आसी अपने पैसे बचा रहे हैं, pocket money बचा रहे हैं एक mobile phone एक particular date दे जो मैं मान लो कि मैं अपने birthday तक एक mobile phone खरीदना है था, एक deadline है, एक time है कि उदो तक मैंने आच चीज़ पूरी करने है था इस चीज़ नों आसी कहना है goal नाँ देखने है goal setting क्या हूंद है goal setting, it is all about finding and listing your goals and then planning on how to achieve them तक goal setting क्या हूंद है, अपना एक list बना रहे हैं या अपना find out कर रहे हैं कि असी अपने goals क्या रखने हैं या फिर मेरे goals क्या हैं then plan कर रहे हैं कि उन्हानों achieve के में करना है उन्हानों प्राफ्ट के में करना है goal allow you to separate out what's important the goals क्या कर दे हैं वोन्हों एहे permission देने हैं कि तुससे separate कर सुको कि की चीज मेरे लिए important है की चीज मेरे लिए नहीं important है it helps you to focus on the end result instead of less important work तहां जो goal होएगा वो थ्वानों help करेगा कि तुससे focus करो कि मेंनों इसना नतीज़ा क्या मिलेगा मेंनों किसे का मता है नतीज़ा क्या मिलेगा तहां तुसे जो बिकार देगा मैं जो less important work है जिना दी value नहीं है तो काम अवाइड करन लगे जानने हो जदो थ्वानों पता है कि थ्वाड़ गोल ही है this will make you successful in your career and personal life तन जदो थ्वाड़ कोई गोल होगे तो गोल थ्वानों थ्वाड़ी जिम्दगी दे विचे successful बनान दे ते थ्वाड़ी personal life दे विच भी तुसे successful होने हो ता हुन देखते हैं जी how to set a goal एक गोल बनान दे लिए एक एम बनान दे लिए या एक टिच्चा बनान दे लिए ता नो केडियां चीज़ना फॉलो करनी है पहने है क्या चीज़ सानो पता होगे we can use smart method to set a goal अपनो एक smart method दी लोड है अगर आसी अपना goal set करना चाहने है ता smart दी full form है specific measurable, achievable, realistic time bound ता smart नो पढ़ दे हैं जी smart क्या होन दे है smart approach क्या होन दी है ता पहली जीडी चीज़ है that is specific specific and clear goal answers six question जदो आसी एक goal बना ये ता ओ गोल बिल्कुल clear होना चाहिए जी अद्दा नहीं होना चाहिए भी कोई confusion होगे उससे वीचे सानो विहां जी मैं teacher का बना जानना पर मेंनू नहीं पता कि मैं के में बनांगा मैंनो ये नहीं पता कि कौन मैंनो बनाएगा एक दा दा कुछ उल्जया होया नहीं होना चाहिए specific होना चाहिए clear होना चाहिए to the point होना चाहिए ता six question दे answer अगर सानो मेल रहे है ता ओ गोल थोड़ी specific goal है जिमें who is involved in goal ता उस चेज नो achieve करन दे ली मेरे सुपने नो achieve करन दे ली केड़ा व्यक्ती विच involved रहेगा मैं रहांगा ते मेरे नाल कौन involved रहेगा what do I want to do मैंनो की करना पाएगा अपने सुपने नो पूरा करन दे ली तो जगोशन नहीं है where do I start मैंनो कित्थे तो शुरू करना चाहिए when do I start and finish मैंनो कदो शुरू करना चाहिए थे कदो खतम करना चाहिए which means do I use केडी चीज मैं यूज करां अपने सुपने नो पूरा करन दे ली why I am doing this मैं एचीज क्यों कर रहा है थे छे क्वोशन है जदो थो नो ये सारियां चीज था clear होन था उस गोल नो असी specific goal करने है एक ऐसा teacher जो मेरे लिए बिल्कुल clear है तो उसनो मैं हासल कर सकना है एथे नहीं के example भी देती है कि कई वरी ऐसी non specific goal या not a specific goal भी बना लेने है जो सन्नो ही नहीं clear होन था कि आसी के मैं achieve करना है जिमें एथे एक example देती है I would learn to speak English मैं English बोलना सिखांगा हुन दे कोई not a specific goal है क्यों कि मैं सिखांगा पर मैं नहीं नहीं पता कि के मैं सिखांगा तो specific goal दे एकजांपल देखो थो आनों clear हो जेगा कि क्या हुन था specific goal I will learn to speak English fluently by joining classes after my school everyday and in six months I will take part in the inter-school debate competition ता ही कह रहा है कि मैं English बोलना सिखांगा बहुत ही fluent मतलब अराम ना जेडी मैं बोल सकां भीना रुके ता उस्ते लिए मैंनों करना क्या पहेगा कोचिंग क्लासिस जाना पहेगा कदो जाना पहेगा मेरे स्कूल तो बाद जाना पहेगा मैं छे मिन्यादे विच्च सिखना चाहांगा कि English मैं छे मिन्यादे विच्च आवे ते उस तो बाद मैं एक competition थे participate कर सकां ता एह हुन दे है जी specific goal जदो थो थो उनों सारी हैं जीज तब measurable दा मतलब हुन दे है कि ओ चीज जड़ी ऐसी मिन सकीए या गिन्ती कर सकीए जित्थे सा नों पता हुए जड़ा गूल सा नों answer दवे how much and how many किनना जादा थे किनने मत्रा दे विच and how do I know that I have achieved result ते थो नों पता हुए कि मिन्नूंगे में बता लगेगा कि मैं अपना ट गोल दे विच तक कई वर यह से not measurable goals भी बना सकते हैं बना लेनने आप बना सकते हैं नहीं बना लेनने कई वर जिमें I want to be rich मैं अमीर का होना जाना बर मिन्नूं नहीं पता कि मैं कि मैं कि मैं अमीर हुआ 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 हुन देखो यह not measurable goal है अमीर मतलब किनने पैसे थोड़े गोल होने जाएदे है आज जित्व अड़को लिक तरपी है तो तुसे दस रुपे नूं अमीर नहीं कह सकते मतलब पता ही नहीं है कि तुसे के में अमीर हो रहे हो तुसे मिन ही नहीं सकते तब measurable goal केड़ा हुआ है जिसनूं आसे गिन सकते है जो सानूं अंसर्द रवे की मे अज़ें छी जिनने मेरी कुल पैसे है उस तो पक जवनाओ शनो ए्स सालों एंड दी विच विच बितते हैं जो मेर अज़ें शदा को अज मेरे कुल कुल 10 अशर्प जो प्ले all और था मेरे कुलन पंजाएद दिखहर सक सङकंद हैं तो connect जो अप्रोच है that is smart दे विच अन्दी है achievable achievable दा मतलव है ओ सुपना या ओ टिच्चा जो प्राप्त कर सका जो चीज मैं प्राप्त कर सका है अद्दा नहीं होना जाहिद है अभी मैं अपर दा अनमंत्री बनना चालना तो मैंनों पता ही नहीं है कि के मैं बनांगा बन ही नहीं सकता है क्योंकि मैं eligible ही नहीं है मेरी योगता ही नहीं है बनन दे लहीं ता ओ सुपना में कि मैं अचीव कर सकते हैं तुसी आप सोच सकते हूं तो achievable क्या हूंद है breaking down big goals into smaller part will make the goal achievable जो तुसे बड़े सुपना नों छोटे parts दे विच डिवाइड करके हासल करन दी कोशिश करने हूं तो ओ अचीवेबल बन जान देने हूं प्राप्त करन दे योग बन जान देने जिमें एक bigger goal दी एक्जांपल दिती हुई है I want to become a teacher in my school मैं अपने स्कूल दे विच अधे अपक बनना चाहना इना बड़े सुपने नों तुसी छोटा कार सकते हूं जिवें complete higher secondary मैं पहला प्लस टू पार करां दन उस्वाद मैं graduation मतलब डिगरी करां दन उस्वाद teaching दे लिए जो बीएड कोर्स हूं दे हो मैं complete करां फिर मैं उस्वाद नौकरी दे लिए अपलाई करां ठीचर बनन दे लिए ता देखो एक बड़े सुपने नों मैंने छोटे-छोट दे लिएड करता जो मैं अचीव कर सकता हूं नेक्स दे रियल स्टिक हों दे है कि एक असल दे विच जो गोल है वो सच भी होना चाहिदा है कि मैं इसनों अचीव कर लाम हो एतन ही होना चाहिदा है कि जो गोल सुनके अजीव लगे भी मैं अचीव ही नहीं कर सकता है मैं उस पूरे साल दी किताब इक दिन दे विच पढ़ लवांगा ते मैं अच्छे नमबर लवांगा एक्जम्पल है अन्रियालिस्टिक गोल दी देखो एक पॉसिबल नहीं है कई वरी बच्चे अन्रियालिस्टिक कई वरी क्या हर वरी बच्चे अन्रियालिस्टिक गोल बना लेंदे हैं रियालिस्टिक गोल दी एक्जम्पल किया है कि मैं दिन दे विच पिन कंटे दमा अपनी पढ़ाईनू थाकि मैं एंड दे विच रिवाईज करके एक्जाम दे व प्रोजदी टाइम बाउंड, टाइम बाउंड दा मतलब है, एक समय दे विच्छ होना चाहिए, एक टाइम दे विच्छ अपना गूल खतम होना चाहिए, देख रहां, समार्ट गूल शुद हैव टाइम फ्रेम बाई विच्छ अपना गूल है या अपना एम है उसनों हासल करना है, अगर समा होएगा, ताहीं तुसी पूरी एफट दे नाल, पूरी हिम्मत दे नाल, अपने टिच्छे वल वदोंगे, नहीं ता कोई फाइदा नी होएगा जिमे, एथे एक बिना समय तो कोई गूल मिथ्य होया, जिमे, I want to lose 10 kg someday, भी मैं 10 kg अपना वजन कटा मांगा किसे दिन, उन्हें नहीं पता किस दिन, ता रूज बंदा ही सोचेगा भी चलो कल तो शुरू करांगे, प्रेक्स, ता एदा नहीं होना जाहिएगा, टाइम बाउंड होन इंट्रेस्टिंग लगया होएगा, समझ आया होएगा, ता इसे प्रेक्टिस एक्ससाइस देख लेने हैं, कुछ क्वेश्चन देते हो है आप आनो, ओ निगा मार लेने हैं, आन्दे हैं कि नहीं, गोल सेटिंग क्या होनदा है, एनध होनो प्रदास चुक्यां, कि आसी इसा गोल जो बिल्कुल क्लियर होएगे ते जिसनों आसे अचीव कर सकी है, ता इस दिबारे दूसे लिख लेओ अपने शब्दा देवेच, वट इस बेस्ट वेट वेट वर्क अन लांग टर्म गोल्स, ता बेस्ट वेट की है जो बहुत ही लंबे समय ते या समाल लैन वा तो वट्दा गोल है ओ असान हो सकेता है, यह सिगाजी अजर सेशन, I hope you will learn something new, तब मिलांगे जी नेक्स वीडियो देविच, सेशन नम्र 5 देना, Self Regulation Time Management देना, Till then take care and have a nice day, thank you